Hello everyone, welcome back to my channel. If you are watching for the first time, please hit the subscribe button to watch latest video of delicious dish and also tap the bell button for the future notification.
Today I am going to show you how to make chana matar chaat. तो इसके लिए हमने एक कप चना ले लिया है और एक कप मटर ले लिए, जिसको हमने ओवरनाइट सोक करके भिगा के रख दिया था। सारी रात भिगाने के बाद अब हमने इसको एक साथ मिक्स कर लिया है और वॉश कर लिया है। तो चलिए हम इसको कुक करना शुरू करते हैं। इसके लिए हम एक बड़ा प्याज ले रहे हैं और इसको हम चॉप कर लेंगे। इसके साथ ही हम तीन हरी मिर्च ले रहे हैं, इसको भी हम रफली चॉप कर लेंगे। ये हमने एक बड़े कुकर में तीन टेबल स्पून ऑयल हीट कर लिया है और अब हम इसमें कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च डालेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई कर लेंगे। और साथ ही इसमें हम वन टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाने तक प्याज को हम चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। और उसके बाद हम इसमें चना और मटर ऐड करेंगे। ये लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुकी है प्याज और आइए अब हम इसमें चना मटर जो हमने सोक करके रखा था वो ऐड कर लेते हैं और एक अच्छा सा मिक्स दे देते हैं। और अब हम यहाँ पे नमक डाल रहे हैं। नमक अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट इस्तेमाल करें आप। साथ ही हम यहाँ पे हल्दी पाउडर डालेंगे, कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया पाउडर डालेंगे और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और हाफ़ टी स्पून हम बहुत थोड़ा सा यहाँ पे लहसुन अदरक का पेस्ट इस्तेमाल करेंगे। और बहुत अच्छे से इसको कम से कम पाँच मिनट तक चलाते हुए स्लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको भून लेंगे। फाइव टू सिक्स मिनट इसको हमने स्लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करते हुए भून लिया है और अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे। पानी डालने के बाद हम इसमें विसल लगाएंगे। आठ से दस विसल आएगी स्लो टू मीडियम फ्लेम पे। फिर हम कुकर खुल जाने तक का वेट करेंगे। कुकर ने अपना स्टीम रिलीव कर लिया है और कुकर खोल लिया है हमने। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, पूरा पानी ड्राई हो चुका है। यहाँ पे अगर पानी आपके कुकर में हो तो आप थोड़ा सा इसको ड्राई कर सकते हैं। और अब हम इसमें गरम मसाला डालेंगे और साथ ही एक नींबू को निचोड़ के हम उसको ऐड करेंगे और फाइनली इसको डिश आउट कर लेंगे। ये रमज़ान के लिए ख़ास तौर पे अफ्तार के लिए बहुत ही आइडियल डिश है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। फाइनली इसको हमने डिश आउट कर लिया है और इसको गार्निश कर लिया है हरा धनिया, हरी मिर्च, प्याज और जूलियन कट जिंजर यानी कि अदरक से। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें। कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि आपको कैसा लगा। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। टिल देन अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।